एक ऐसा इंसान जो कि खुद की बिजिली बनाता है एक ऐसा देश जहां लोग मिट्टी की रोटियां खाते हैं क्रिकेट में बॉल की स्पीड को कैसे मापा जाता है और क्या अपने हवा को अपनी आंखों से देखा है और क्या आपने कभी मोधी जी की चाई की दुकान देखी एसे ही फैक्ट्स को जाननी के लिए बने रही है वीडियो के लास्त आपने ओलंपिक प्लेयर्स को देखा ही होगा कि यह मैडल जीतने के बाद ऐसे मैडल को बाइट करते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि मैडल को ऐसे बाइट क्यों करते हैं असल में ऐसा यह 1,700 words बोलने को आते हैं और यह 1995 से ही Guinness Book of World Record में जगा बनाया है नमर 17 वैसे तो हर इंसान का खून लाल होता है अगर मैं आप से कहूं कि इंसान का खून हरा भी हो सकता है तो कि आप यकीन करेंगे दलसल इंसान के ऐसी condition होती है जिसमें कि इंसान का खून हरा हो जाता है और नमर 16 क्रिकेट तो लगबग हम सभी को पसंद है लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि जब भी कोई बॉलर बॉल फेकता है तो हमें उसकी स्पीड कैसे पता लग जाती है जबकि बॉलर हवा में गेन फेकता है और चारें तरफ मैदानी मैदान होता है पहला तो क्या कभी आपने स्पीड गन का नाम सुना है अगर नहीं सुना तो आपको बता दू कि यह स्पीड गन का ही देन है जो अपने रफ्तार की मदद से बॉल को ट्रैक करती है और हमें उसकी एक्जैक स्पीड बताती है नमबर 15 इसमें तो कोई शक नहीं कि हम हवा को भी देख सकते हैं क्योंकि स वह मेथड है शिले रेंड इफड़ से हम किसी भी चीज को देख सकते हैं नमबर 14 दोस्तों आपने अक्सर बड़े बड़े होटलों में बड़े बड़े किचन के बारे में तो सुनाई होगा जो बताते हैं कि उनकी यहां रोजाना कितना खाना बनता है लेकिन क्या आपको को लंगर के तौर पर फ्री मिलता है अभी इमेज को आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हो वह एक इंचेंट पॉकेट शॉपिंग लिष्ट है पुराने समय में लोग इस तरह की पॉकेट शॉपिंग लिष्ट का यूज किया करते थे जबकि आज टेकनोलीजी कितनी बदल ग इसी इंडिया और एशिया में गधूं का सुल्टान भी कहा जाता है नमबर 11 आपने बचपन से लेकर आप तक नाजनी कितने ही बार रोमन काउंटिंग देखी होगी और उसका यूज भी किया होगा लेगिन क्या आप जानतें कि रोमन काउंटिंग में ऐसा फिगर भी है ज दोस्तों इंग्लीश को यूनिवर्सल लेंग्वेज कहा जाता है आप एक अलग देश के परसन से बात करनी के लिए कम से कम इंग्लीश का आना बहुत जरूरी है लेकिन क्या आपको पता है कि इंग्लीश लेंग्वेज का सबसे पुराना शब कौन सा है अगर नहीं तो जा सुबह उठने के आधे कंटे के अंदर ही तंबाको को खाना शुरू कर देते हैं ब्राजिल में एक छोटा सा शहर है जिसका नाम नाम का मतलब होता है डोंट टच इस नाम के चलते ही शायाद यहां की आबादी सिर्फ 15,000 लोगों की है इस फैक्ट पर शायद ही आपने कभी गौर किया हो आप शायर नहीं जानते कि आपके थम का साइज आपके नोस के साइज के बिल्कुल एक्वल है नी सेम है वेट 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 आप एक बड़ ट्राइब करके दीखे और अगर सेम है तो कमेंट में जरूर बताईए नमबर 6 क्या आप जानते हैं कि दुनिया होते हैं कि उससे लगबग 200 गुना ज्यादा बैक्टिरिया एक आम इंसान के कंप्यूटर कीबोर्ड पर होते हैं नमबर 4 एपल आज दुनिया के बड़े बड़े ब्रैंट में गिना जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि एपल का सबसे पहला कंप्यूटर कैसा था यह इ लिली फ्लावर के बारे में तो आप सभी ने सुनाई होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि सबसे बड़ा लिली फ्लावर कौन सा है जाइंट वाटर लिली नमकर यह लिली सबसे बड़ा लिली फ्लावर है इसके पते तकरीबन 6-9 फीट तक होते हैं इतना ही नहीं यह पत्त सो पौंड से भी ज्यादा का वजन आसानी से उठा सकते हैं अगर आपको भी नहीं पता कि गूगल पर एक दिन में कितने सर्च होते हैं तो जान लीजिए कि गूगल पर रोजाना छी अरब 58,60,13,574 सर्चेस होते हैं जिनमें 15% सर्च ऐसे होते हैं जिनको गूगल भी पहली देखता है नंबर वन दोस्तों जैसे कि अब सब जानते हैं कि हमारे पीम नरेंद्र मोधी जी किसी जमाने में चाय बेशते थे लेकिन क्या आपने कभी वो दुकान देखी है जहां मोधी जी चाय बेशते थे अगर नहीं तो यह देख लीजिए यह स्टॉल नंबर टी 13 यह वही श्टॉल है जहां मोधी जी कभी चाय बेशते थे इसी ठेले से इन्होंने पीम की कुर्सी तक का सफर किया है उनकी इस इंस्पारिंग स्टोरी से पता चलता है कि अगर मेहनत सच्ची हो तो सब कुछ मुम्किन है वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके उस बगल वाले बेल आइकन को भी ओन कर लेना